Hello welcome back to my channel Banarasi Anjali. And recently अभी मैंने mr diy का store tour किया है। एंड मैंने store tour तो किया बट मैंने ये भी देखा कि यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट है वो बहुत ही वर्थेबल एंड यूज़फुल दोनों ही हैं। एंड मैंने store tour किया, आप बिलीव नहीं करोगे, cosmetics, jewellery, computer accessories, car accessories, gift, toys, मतलब हर एक चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बस एक आपको क्लॉथिंग एरियाज़ नहीं मिलती है, बट क्लॉथिंग एरियाज़ में मैं बात करूँ तो टॉवल वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको लोकेशन जानना है कि ये बनारस में कहाँ है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना। एंड अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए अंदर चलते हैं और देखते हैं कि सबसे पहले मैं कहाँ पहुँची। मैं पहुँच गई आपके कॉस्मेटिक एंड हेयर एसेसरीज़ के एरियाज़ में। यहाँ पहुँचने के बाद मुझे लगता है ये फैंसी हेयर बैंड जो कि सेवेंटी नाइन रुपीज़ में था और ऐसे ही बहुत सारे हेयर बैंड थे। मतलब इनका स्टॉक इतना ज़्यादा था कि मैं एक वीडियो में कम्प्लीटली नहीं दिखा सकती। सेकेंडली मुझे ये हेयर बैंड बहुत अच्छा लग रहा था, बट नाइट वगैरह में आप इसको वेयर करके सो सकते हो। उसके बाद से मैं इधर नेकलेस वाले एरियाज़ में पहुँच गई जिसमें आपको थ्री सेट ऑफ पेंडेंट मिलते हैं, थ्री सेट ऑफ इयरिंग्स मिलते हैं जो कि बहुत प्यारा होता है। उसी के ऊपर आपको ये हेयर क्लचर देखने को मिल जाएगा एंड ये क्लिप, जैसा कि आपको पता है कि कोरियन वगैरह में जो लड़कियां यूज़ करती हैं ऐसे इयरिंग्स, क्लचर्स, हेयर क्लिप, तो ये सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। एंड इतना रिजनेबल प्राइस होता है ना। एंड अभी मैंने रिसेंटली जो store tour किया था उसमें आपको ब्रॉच, फैंसी ब्रॉच भी देखने को मिल जाएगा। तो सिंगल पेंडेंट भी यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे कलेक्शन के साथ आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड इनमें से मैंने एक लिया भी है और मैं वियर भी करती हूँ। एंड अगर आपको कलेक्शन ऑफ इयरिंग्स चाहिए तो ये सेवेंटी नाइन रुपीज़ में होते हैं, आप इसको ले सकते हैं। इयरिंग्स हो गए आपके, की रिंग्स हो गए, मतलब ऐसे बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं जो कि एक रीजनेबल एंड वर्थेबल प्राइस में भी होता है। एंड मैं तो सजेस्ट करूँगी कि आप यहाँ से ले सकते हो। एंड अभी क्रंचीज़ एरिया में जाते हैं तो क्रंचीज़ इतने प्यारे प्यारे थे ना यार, मतलब different types, different pattern, different design. और एक होता है ना कि प्राइस हाई है, प्राइस हाई नहीं होता है क्योंकि इनका जो मटेरियल होता है वो भी बहुत अच्छा खासा सा होता है। एंड ये सारे डिज़ाइन तो मैंने पहली बार देखे थे, कुछ कुछ डिज़ाइन जो है मैंने बाहर देखे हुए थे स्ट्रीट मार्केट पर, बट कुछ कुछ जो होता है ना वो मैंने यहाँ पे नए नए देखे थे जो कि मैं आपको कैसे बताऊँ। एंड अगर आप छोटे बच्चों के लिए बर्थडे या पार्टी या उनके स्कूल में कोई फंक्शन वगैरह होता है तो दो चोटी के लिए अगर आप हेयर वगैरह यूज़ करना चाहते हो तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। Different type of hair colours and hair shade भी आप देख के ले सकते हो। एंड ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत प्यारा एंड कूल कूल लग रहा था। एंड रबड़ बैंड वगैरह भी यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाएगा।
एंड वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी जो कि आप बहुत पसंद करोगे। एंड अभी मैं यहाँ क्लचर एरिया में गई थी, यार इतने सारे कलेक्शन देख के ना ऐसा लग रहा था कि मैं सिर्फ कॉस्मेटिक एंड Jewellery वाले शॉप में आ गई हूँ। और इनके पास मतलब यार कलेक्शन तो गज़ब गज़ब के थे, जितने आप कोरिया स्टाइल देखते हो या फिर आप मूवी वगैरह में भी देखते हो ना, वो सारे चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। एंड बिलीव मी ये सारे रीज़नेबल प्राइस में थे और बहुत मजबूत भी होते हैं, टूटता नहीं है। ये वाला एरिया मैं आपको पूरा दिखा देती हूँ जो कि क्लचर वाला था। अब मैं चलती हूँ इयरिंग एंड जो भी ब्रेसलेट वगैरह होता है आपको दिखाती हूँ। और इस वाले एरिया में भी इतना भीड़, इतनी इन सब चीज़ों के लिए भीड़ कि आप एक चीज़ को भी ऐसा देख के नहीं कह सकते कि नहीं ये ख़राब है वो अच्छा नहीं है। सारे के सारे प्रोडक्ट यार ए वन थे। और इयरिंग के मामले में तो सच में थोड़ा सा महंगा है बट बहुत वर्थेबल है। एक पता है इनका एक कलर वगैरह डाउन नहीं होता है, मैंने बहुत सारे यूज़ करके देखे हुए हैं इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। एंड इंडियन से रिलेटेड भी इनके पास बहुत अच्छे अच्छे कलेक्शन थे। अब सनग्लासेस की तरफ चलते हैं, इसमें भी इतने प्यारे प्यारे कलेक्शन थे ना कि मैं और मेरी यहाँ बहन यहाँ पे आते हैं तो दो या तीन ज़रूर ट्राई करके एक तो ले ही जाते हैं, क्योंकि ये कलेक्शन इतने अच्छे होते हैं और बच्चों के लिए तो बहुत अच्छे होते हैं। अब कॉम वगैरह के कलेक्शन में आऊँ तो ये कॉम या फिर आपको मेकअप वगैरह से रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट चाहिए तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और आप जैसा कि आप देख रहे हो ये इतना ज़्यादा था कि मैं आपको एक एक प्रोडक्ट नहीं दिखा सकती, ये बहुत बड़ा लंबा वीडियो हो जाता, तो मैं नहीं चाहती कि आप मेरा वीडियो देख के बोर हो जाओ। और यहाँ से शॉपिंग करने के बाद हम निकल आते हैं Stationery एरिया में। और believe me guys, stationery area में डायरी तो आपको ए वन मतलब सारे इतने क्यूट क्यूट से होते हैं। मैं आपको कभी अपने वीडियो में दिखाऊंगी। हम जब भी जाते हैं एक डायरी उठाकर लाते हैं, मैं और मेरे सिस्टर हमेशा यहाँ से एक या तो स्टिकी नोट्स या तो डायरी, या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि दोनों ही चीज़ें उठाकर लाते हैं, जिससे हमको हमारे घर में बहुत ज़्यादा डांट पड़ती है, क्योंकि ये इतना वर्थेबल होता है। ऐसी डायरी अगर हम लोग बाहर लेने जाते हैं तो वो कम से कम फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड में मिल जाती है, बट एक यहाँ पे लाइक वन ट्वेंटी नाइन सेवेंटी eight ऐसे करके मिल जाता है, तो हम इसको छोड़ते भी नहीं हैं।
और बहुत सारी चीज़ें मैंने पिछली mr diy store के वीडियो में दिखाया है, अगर आपने नहीं देखा है तो मैं ऊपर आपको लिंक दे दे रही हूँ, आप वहाँ पे टैप करके जाके देख सकते हो। एंड लिटरली गाइज यहाँ पे एक एक चीज़ इतना कूल एंड एस्थेटिक दिखता है, जैसे बच्चों को पसंद होता है अच्छा दिखना, अच्छा दिखाना, वैसे ही सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती हैं। एंड कभी-कभी ऐसा होता है कि मुझे भी बहुत सारी चीज़ें पसंद आ होती हैं और मैं उठाकर उसे घर ले आती हूँ, जबकि वो मेरी नीड की होती भी नहीं है।
और अब उस एरिया को छोड़ के हम आ जाते हैं ये बॉक्सेस के एरिया में, पाउच बॉक्स आप जो भी कह लो, मतलब यहाँ पे भी मेकअप बॉक्स, पाउच या फिर पेंसिल वगैरह जो भी लेटेस्ट डिज़ाइन होते हैं ना, सब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। और ये थोड़ा सा मुझे एक यूनिक कलेक्शन भी इनका लगता है। नॉर्मल मार्केट में ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल सा हो जाता है, इसलिए हम लोग चूज़ करते हैं mr diy.
और mr diy के अंदर आपको Stationery मैं तो बता रही हूँ इतने गजब गजब के कलेक्शन है ना कि वहाँ अगर आप बच्चों को ले जाओ तो प्लीज़ मेक श्योर हो जाना कि दिलाना क्या है। एंड नेक्स्ट मैं आ गई थी टावल वगैरह एरिया में, लेकिन उससे पहले मेरी नज़र इन दो बैग्स पे पड़ती हैं जिनका कलर कॉम्बो बहुत ही सुंदर लग रहा था। एक तो ये पिंक वाला जो था ना, इसका कलर इतना सॉफ्ट और इतना सुंदर सा लग रहा था, बट मैं इसको परचेज़ नहीं कर सकती थी। क्यों? क्योंकि ये छोटे बच्चों के लिए था एंड मैं छोटी बच्ची नहीं हूँ, लेकिन मुझे फिर भी कोई दिलाता है तो मैं ले लूँगी।
लेकिन
नेक्स्ट अब हम टावल वगैरह एरिया में जाते हैं और ये इतने सॉफ्ट होते हैं ना, इतने सॉफ्ट होते हैं और प्राइस भी बहुत ज़्यादा हाई नहीं होता है, मार्केट के हिसाब से ही होता है, इतना ज़्यादा ऊपर नीचे भी नहीं होता है प्राइस वगैरह में, तो ये बहुत सही होता है। और मैंने इनको छू छू के भी देखा, ये इतने सॉफ्ट सॉफ्ट थे और इतने प्यारे प्यारे से लग रहे थे, लाइक थ्री फिफ्टी में, टू फिफ्टी में, तो ये बहुत अच्छे थे। एंड बेबी टॉवल भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट हम बैग वाले एरिया में आ जाते हैं और ये वॉश बैग आपका जनरली आता है मेकअप वगैरह के लिए, जैसा कि आप लोग देखते होंगे सेलिब्रिटी वगैरह के। और यहाँ पे जितने ट्रेंडी बैग होते हैं ना, सब आपको देखने को मिल जाएंगे, ईच एंड एवरी ट्रेंड से रिलेटेड आपको देखने को मिल जाएंगे। सो, अभी हम चलते हैं कैप वाले एरिया में और ये कैप वाले एरिया में भी बहुत सुंदर सुंदर से कैप थे। एंड मुझे एक ये पिंक कलर बहुत पसंद आ रहा था, बट इसका डिज़ाइन ऐसे पता नहीं क्यों मुझे छपरी टाइप लग रहा था, तो मैंने एक बार ट्राई किया और मैंने देखा वैसे कोई बुरा नहीं लग रहा है, अच्छा ही लग रहा है, बट मुझे इस तरीके का पैटर्न अच्छा नहीं लगता है, बट मुझे इसका कलर बहुत सुंदर लग रहा था। एंड नेक्स्ट मेरा ये मैचिंग मैचिंग सा कैप मुझे मिल गया, मैंने सोचा कि ले लो, फिर मेरे ये किसी काम का नहीं था तो इसको लेने का भी कोई फ़ायदा नहीं था। नेक्स्ट अगर हम बेल्ट वाले एरिया में आते हैं तो यहाँ पे आपको लेडीज़, जेंट्स और बच्चों, दो मतलब तीनों जनरेशन के लिए देखने को आपको मिल जाएगा।
एंड जनरली पता है ये चीज़ें हम ऑनलाइन देखते हैं और हमें mr diy में देखने को मिल रहा है, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। एंड मैं और मेरी एक फ्रेंड है, हम दोनों ही कभी शीशे के लिए दौड़ते रहते हैं कि हमें सर्कल वाला शीशा या मिरर नहीं मिल रहा है। तो मैंने यहाँ पे देखा और मैंने इस चीज़ का मेरे मन में आया कि मैं उसको बताऊँगी कि हम जो मिरर ढूंढ रहे थे वो मिरर mr diy में है, तो हम वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। लेकिन क्या होता है कि जैसे हमको मिरर चाहिए होता है वो कटवाना पड़ता है, और ये चीज़ यहाँ पे मिल रहा था तो मैं इस चीज़ को देख के बहुत खुश हो गई थी और हम बहुत जल्द लेने वाले हैं। और ये सारा बैग वाला एरिया मतलब यार पूरा फुल भरा हुआ था, एकदम एक एक ट्रेंड से रिलेटेड बैग था, इतने सुंदर लग रहे थे यार, मतलब मुझे तो ऐसा लग रहा था सारा ही उठा लूँ, कलर इनके गजब के थे। और ये जिम वाला बैग भी बहुत सुंदर लग रहा था। एंड आर्ट एंड क्राफ्ट से रिलेटेड यहाँ आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। अगर आप आर्ट एंड क्राफ्ट लवर हो तो आपको कलर, मार्कर्स एंड बहुत सारे हाइलाइटर कलर्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे। पेंसिल के ऑप्शंस आपको देखने को बहुत सारे मिल जाएंगे। एंड बॉक्स के साथ आपको पेंसिल, कटर एंड इरेजर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये बच्चों के लिए काफ़ी यूज़फुल है।
एंड मैंने ये डंबल उठाया था, मुझे लगा कि ये बहुत हल्का होगा, बट आपको देखने में भी लग रहा होगा कि हल्का है, लेकिन बहुत भारी था, सीरियसली बहुत भारी था। एंड ये बॉल आपने बचपन में खेली होगी तो इसका तो कोई जोड़ ही नहीं है। एंड अगर बर्थडे पार्टी वगैरह के लिए आप जो भी स्टफ़ होता है वो ढूंढ रहे हैं तो वो भी आपको mr diy में मिल जाएगा। लाइक ग्लासेस, पार्टी पॉपर, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगी। एंड आर्ट एंड क्राफ्ट से रिलेटेड लाइक जो आप फ़ोटो फ्रेम बनाना चाहते हो या मिरर डेकोरेट करना चाहते हो वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। एंड एक रीज़नेबल प्राइस में देखने को मिल जाएगा। होम डेकोर से रिलेटेड भी आपको यहाँ पे बहुत सारे स्टफ़ देखने को मिल जाएंगे। एंड ये वाला जो क्लिप है ना, मैंने इसलिए लिया था ताकि मैं आपको दिखा सकूँ ये कितना ब्यूटीफुल लगता है। एंड बहुत ही सुंदर से ये इतना अच्छे से डेकोरेट करके रखे होते हैं। एंड ये पाउचेज़ वगैरह थोड़े से महंगे थे लेकिन बहुत सुंदर लग रहा था, सामने से बहुत सुंदर लग रहा था, इसका कोई जोड़ नहीं था। ये पॉपअप वाले सारे आप ऑनलाइन देखते होगे बट वो चीज़ें भी यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाए।
एंड जस्ट उसी के बगल में ये पेंसिल और पेन था जो कि बहुत अच्छे से डेकोरेशन, मतलब ये स्पेशली बच्चों के लिए डिज़ाइन किया गया था। एंड हम भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ बच्चों के लिए डिज़ाइन किया गया था। और यार ये इतने सुंदर क्यों होते हैं, एक तो ये लोग कलर जो होता है ना बहुत चुन चुन के उठाते हैं और कलर इतने सुंदर होते हैं कि पेन आपको लेने का मन ही हो जाएगा, आप उसे छोड़ भी नहीं सकते। एंड अगर आपको mr diy में और भी सारी चीज़ें देखनी है लाइक होम डेकोर से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करना, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगी। और ये सारे बॉटल के कलेक्शन जो आप मेरे से पिछली वीडियो में पूछ रहे थे, एंड वैलेंटाइन डे से भी रिलेटेड यहाँ आपको गिफ्ट वगैरह मिल जाएंगे, लाइक कैंडल, फ्लावर जो कि नकली होते हैं, असली नहीं होते हैं, एंड चॉकलेट बॉक्सेस, ये सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये थी आज की वीडियो। आप मुझे कमेंट में बताना कि आपको mr diy में क्या पसंद है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नए कंटेंट के साथ, एक फ्रेश कंटेंट के साथ। अगर mr diy का और भी प्रोडक्ट देखना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। Tata, bye bye, love you.